दोस्तों, क्रिप्टो मार्केट छोड़ने से पहले उस वक्त को ध्यान कर लेना जिस वक्त में Cryptocurrency ने आपको सहारा दिया था, आपके घर को चलाया था। काफ़ी लोग ऐसे थे जो परेशान थे, अपने घरों के खर्च पूरे नहीं कर पा रहे थे, क्रिप्टो मार्केट से ज़रिए उन्होंने अपने लोगों को चलाया था कोविड नाइन्टीन पीरियड में। काफ़ी लोग ऐसे भी हैं, मैं यहाँ पर ये नहीं बोल रहा हूँ सबके साथ ही ऐसा हुआ, काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जिनको उतना मतलब प्रॉफिट नहीं मिल सका, टॉप पर बाई कर लिया था अपनी गलती से, तो वहाँ से मार्केट नीचे आ गई और वो लॉस में भी चले गए। तो खैर, ये बुरा वक्त है क्रिप्टो टैक्सेस को लेकर। तो यहाँ पर हम आज इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट बात करेंगे, वीडियो को ध्यान से देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है ये, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो देख सकते हैं कि बीटीसी का प्राइस 44,600 यानी 44-45,000 के एक रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, और अगर ब्रेक करता है तो अच्छा खासा स्पाइक भी मार्केट में देखने को मिल सकता है। डिटेल से बताऊंगा कैसे क्या है, क्या बुलिश सिनेरियो है, सब बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर सुपर बुलिश मुझे इसलिए लग रहा है कि अगर हम चार्ट को देखते हैं तो पीछे से bitcoin के या Cryptocurrency मार्केट हमेशा से अप्रैल मंथ में बुलिश ही रही है। अप्रैल मंथ से मई तक, पंद्रह मई या पूरा मई, ठीक है, फिर मई से मार्केट में करेक्शन आना स्टार्ट होता है जो कि कुछ टाइम बना रहता है। उसके बाद दिसंबर के बाद से मार्केट में फिर थोड़ा थोड़ा राइज मिलना स्टार्ट होता है। समझेंगे चार्ट पर, तो यहाँ पर वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाना, पूरा वीडियो देखना। यहाँ पर क्रिप्टो टैक्सेस को लेकर जो भी चीज़ें आपके मन में आ रही हैं कि कैसे क्या होगा और किस तरह से हम सर्वाइव करेंगे और कैसे क्या, तो मतलब ओवरऑल यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि लगभग दस पंद्रह दिनों से लोगों को दिमाग में मतलब प्रॉफिट छोड़कर सिर्फ टैक्स बचाने की बात आ गई है कि थर्टी परसेंट टैक्स किस तरह से बचाया जाएगा। मेरे भाई, थर्टी परसेंट टैक्स बचाने के चक्कर में कहीं आप एक बहुत बड़े प्रॉफिट से वंचित ना हो जाओ। देखो, यहाँ पर हम Cryptocurrency मार्केट में आ गए हैं, हमें इसको फेस करना है। यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं क्रिप्टो के साथ जो इंडिया में थोप दी गई, गलत तरह से समझा नहीं गया, क्रिप्टो इन्वेस्टर को नहीं समझा गया, क्रिप्टो ट्रेडर को नहीं समझा गया, और उनके पर बिल्कुल एक ऐसी नकेल कसने की कोशिश की जा रही है। देखो, होता ये है कि जब अभी Cryptocurrency मार्केट में दस बारह तेरह साल से ही आपको देखने को मिल रही है, उतना पुराना सेगमेंट नहीं है। कोई भी चीज़ जब नई आती है ना मार्केट में, तो अभी अगर बारह तेरह साल का वक्त देखोगे तो बहुत बड़ा वक्त नहीं है, तो सर्वाइव करती है, अच्छे से सर्वाइव कर रही है, अच्छे रिजल्ट निकाल कर दे रही है, इसलिए बाकी सेगमेंट की निगाहें इस पर टिकी हुई हैं, वो इसको ख़त्म करना चाहते हैं। काफ़ी देशों से ये आवाज़ उठती है कि इसको बैन करो, ये आ, मतलब बहुत ख़राब चीज़ है हमारे देश के लिए। कुछ लोग, कुछ देशों में ऐसा भी हुआ, इसको अडॉप्ट भी किया जा रहा है, अडॉप्ट कर भी लिया गया है। एल सल्वाडोर की बात करते हैं तो वहाँ पर लीगल टेंडर घोषित है। तो यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें हैं। अभी वक्त ख़राब है थोड़ा सा इंडिया के अंदर Cryptocurrency का, और बहुत जल्द सुधरेगा, मुझे ऐसा यकीन है, मुझे पूरी उम्मीद है कि वन परसेंट टी डी एस का जो मामला है बहुत जल्द सरकार वापस लेगी, ऐसी मुझे उम्मीद है। इसीलिए उसको जुलाई के महीने में रखा है कि जुलाई के बाद से देखेंगे, उसके बाद एक चेंजेस अपना रुख बताएंगे कि कैसे क्या करना है, क्योंकि ये एक बहुत ही टिपिकल मामला है वो।
थर्टी परसेंट टैक्स यानी कि आपने गैम्बलिंग की श्रेणी में डाल दिए गए। तो वहाँ से वो चीज़ों को अगर हम दरकिनार कर देते हैं, अभी सारी चीज़ें आपको मालूम है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, उस पर ज़्यादा लेंथी बातचीत नहीं करेंगे। और यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे मार्केट को। तो देखो मेरे भाई, यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि वीडियो को लास्ट पार्ट में मैं आपको सजेशन भी दूंगा कि एक अप्रैल के बाद से आपको करना क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले मार्केट का सिनेरियो समझो कि कहीं हम तीस परसेंट बचाने के चक्कर में कहीं दो तीन सौ परसेंट का प्रॉफिट का लॉस ना कर दें, ठीक है। तो बाद में हम सोचें उसके बारे में बैठ के कह रहे यार वो सब चीज़ें तो चल ही रही थी, यहाँ पर तीन सौ परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा था तो उसमें से तो हम ले ही नहीं पाए। अगर तीन सौ परसेंट का प्रॉफिट भी करोगे मेरे भाई तो तीस परसेंट ही टैक्स बनेगा, उससे ज़्यादा नहीं बनेगा, सत्तर परसेंट फिर भी आपका होगा। तो चलो वीडियो को करते हैं शुरू। यहाँ पर ब-, ब-, बात करते हैं, अपडेट करते हैं कि समझने की कोशिश करते हैं मार्केट का सिनेरियो। तो देख सकते हो कि जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको दिखाया है कि ये एक रेजिस्टेंस एरिया है bitcoin के प्राइस का, और यहाँ से bitcoin का प्राइस धीरे धीरे मजबूत हो रहा है। यानी कि ये जो ब-, ये जो, ये जो असेंडिंग ट्रायंगल होता है, यहाँ पर ये होता है कि जो बायर्स हैं वो यहाँ से मजबूत हुए ऊपर गए, फिर नीचे गिरे तो इस पॉइंट तक नहीं आए, यहीं से इन्होंने मजबूती ली ऊपर गए। यानी कहने का मतलब ये है कि पीछे से जो लो बन रहे हैं वो आगे वाले लो से, मतलब पीछे का पहला लो ज़्यादा था, दूसरा लो कम था, तीसरा लो ज़्यादा था। तो ये एक असेंडिंग ट्रायंगल, ये यहाँ से इस रेजिस्टेंस एरिया से ब्रेकआउट ले सकता है। देखो अगर यहाँ से ब्रेकआउट लेता है तो ज़्यादा कुछ यहाँ पर रेजिस्टेंस मिलेंगे नहीं, सीधा इसको रेजिस्टेंस जाके मिलेगा लगभग बावन हज़ार पे, फिफ्टी टू थाउजेंड पे। फिफ्टी टू थाउजेंड का यानी कि ये एरिया काफ़ी ज़्यादा, अ, मजबूत होगा bitcoin के प्राइस को मतलब तोड़ने के लिए। तो फ़िलहाल अभी हम देखेंगे तो इस तरीके की कंडीशन यहाँ पर बन रही है। अगर यहाँ से हम निकलते हैं, देखो इस बीच कोई भी ज़्यादा रेजिस्टेंस नहीं है, यहाँ से यहाँ तक आप देख लोगे कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है। तो ये जब भी इसको ब्रेक करेगा ये तेज़ी से ऊपर निकलने की कोशिश करेगा और फिफ्टी टू थाउजेंड ईजिली हमको देखने को मिलेगा। तो ये हो गई bitcoin की बात। और यहाँ पर अगर हम कार्डानो को देखते हैं, कार्डानो के अपडेट मैंने पहले भी की थी कि देखो किस तरह से बुलिश था, और यहाँ पर आप देखो कितना ज़बरदस्त हाइप देखने को मिला। मेरे पीछे के वीडियो में जाकर कार्डानो का स्पेशल वीडियो देख सकते हो, उससे पहले भी मैंने कार्डानो को अपडेट किया था। ये रेजिस्टेंस एरिया के पास हिट कर रहा है, ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस एरिया है, हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करेगा अच्छा खासा ऊपर निकलेगा। ऑल टाइम हाई की बात करोगे तो तीन डॉलर से भी ज़्यादा है। वहीं पर लूना को हम देखते हैं तो लूना ने देखो इस साल अच्छा रिटर्न दिया, बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिया, और जब से स्टार्ट हुआ सीधे ऊपर ही चलता चला गया और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस एरिया को हिट कर रहा है। ये रेजिस्टेंस एरिया अगर ब्रेक होता है तो लूना का प्राइस आसमान छूता आपको दिखेगा, ये कहीं पर नोट करके रख लो। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ए वी एक्स की, यहाँ पर बहुत सारी Cryptocurrency इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको मार्केट का करंट सिनेरियो समझ में आए। देखो यहाँ पर A V, A V A X ने क्या किया, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को क्रिएट किया। क्रिएट करने के बाद दोस्तों मार्केट अच्छी खासी नीचे आई, जो ये टारगेट होना चाहिए तो वो यहाँ पर आकर पूरा हो गया। उसके बाद मार्केट चल रही है ऊपर और एक असेंडिंग ट्रायंगल को क्रिएट किए हुए है, जिस तरीके से bitcoin के चार्ट में क्रिएट हुआ है। हमें इसमें बाइंग कंडीशन जब भी बनेगी जब इस एरिया का ब्रेकआउट होगा, अदरवाइज यहाँ पर थोड़ा सा सिम्टम बेयरिश लग रहे हैं। ये रेजिस्टेंस एरिया ब्रेक होता है तो ये इस हाई तक पहुंचने की कोशिश करेगा ईजिली तरीके से, जो कि वन फोर्टी सिक्स के आसपास है।
अभी फ़िलहाल अगर प्राइस देखो तो 85 यूएसडीटी के आसपास देखने को मिल रहा है। वी चेन की बात करते हैं तो वी चेन देख सकते हैं कि काफ़ी टाइम से एक फॉलिंग चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है। इस तरह से नीचे गिरा, फिर ऊपर गया, फिर इस तरह से नीचे गिरा। तो देखो कितने अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रहा है। यहाँ पर बॉटम बनाने के बाद इस एरिए को जो इसकी सप्लाई डिमांड जोन थी, इस डिमांड जोन से ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है। अच्छा खासा राइज दे सकता है। ऑलमोस्ट यहाँ तक अगर चैनल के अंदर भी रहता है तो हमें अच्छा खासा राइज दे सकता है, जो कि लगभग यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो 122-23 परसेंट का होगा। ये इतने बड़े मूव होते हैं जो हमें स्टॉक मार्केट को देखने को नहीं मिलते हैं। बात करते हैं अगर हम सोलाना की, तो सोलाना में भी देख सकते हैं कि अच्छा खासा गिरावट हुई है। और अगर हम बात करेंगे तो दो सौ बासठ यूएस डॉलर तक इसका प्राइस चला गया था और उसके बाद से बिल्कुल बॉटम इसने बनाया 78 यूएस डॉलर के आसपास। अभी फ़िलहाल हमें 100 यूएसडीटी के आसपास देखने को मिल रहा है। प्राइस जा सकता है ऊपर। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो टारगेट हो सकते हैं एक सौ उन्नीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनहत्तर, यानी one sixty nine, one ninety one, two hundred twenty two. तो इस तरीके के टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं नियर टाइम में, क्योंकि यहाँ से अगर हम देखेंगे तो एक बुलिश सिग्नल यहाँ से जनरेट हुआ है, प्राइस ऊपर गया है। ये रेजिस्टेंस एरिया जो रेड कलर का आपको दिख रहा है 101 यूएसडीटी का, इसको तोड़ने की कोशिश करेगा तो 119 पर बिल्कुल सीधा फ्लैट जाएगा और 147 तक भी इसको कोई रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ से और ये ग्रीन लाइन तक हमें 50% तक का प्रॉफिट हो सकता है। लिंक की बात करेंगे तो लिंक में दोस्तों बिल्कुल टॉप से एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट हो रहा है। जिस तरीके से असेंडिंग ट्रायंगल में लोज जो बनते हैं वो ऊपर के साइड बनते हैं, उसी तरीके से डिसेंडिंग ट्रायंगल में जो हाइज बनते हैं वो पिछले हाई से कम होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर ये सपोर्ट एरिया ब्रेक होता है तो चेन लिंक का प्राइस नीचे भी आ सकता है। अदरवाइज़ ये एक अच्छी सप्लाई डिमांड जोन का काम कर सकता है यहाँ पर प्राइस, और यहाँ पर डिमांड जोन से ऊपर निकलने की कोशिश भी कर रहा है। इस पॉइंट पर एक बुलिश सिग्नल भी जनरेट है जो कि प्राइस को स्टैंड लाइन तक तो ले जा सकता है। स्टैंड लाइन को तोड़ता है तो अपने ऑल टाइम हाई को भी टेस्ट कर सकता है जाकर, जो कि 53 के आसपास है। अभी फ़िलहाल हम देखेंगे तो 16 यूएसडीटी के आसपास लिंक यानी चेन लिंक का प्राइस देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि अप्रैल के महीने की बात करते हैं विद प्रूफ कि क्यों मैं बोल रहा हूँ कि अप्रैल का मंथ बुलिश हो सकता है, सुपर बुलिश भी हो सकता है। तो ध्यान से देखना। यहाँ पर देखो मैंने टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन का चार्ट लिया है, यानी कि इसमें bitcoin की मार्केट कैपिटलाइजेशन है, बाकी ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैपिटलाइजेशन है, यानी कि अगर हम बात करेंगे पूरी जितनी भी क्रिप्टो करेंसीज हैं सबकी मार्केट कैपिटलाइजेशन का ये चार्ट है। अभी हम देखेंगे तो 1.988 ट्रिलियन के आसपास मार्केट कैप खड़ी है। हम टॉप कहाँ तक बनाए थे? हमने टॉप बनाया था लगभग 3 ट्रिलियन तक का, यानी कि ज़बरदस्त वहाँ से लगभग 1 ट्रिलियन मार्केट नीचे टूटी हुई है, 1 ट्रिलियन से भी ज़्यादा। अभी देखो करंट सिनेरियो यहाँ पर क्या चल रहा है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो ये जो रेड कलर की ट्रेंड लाइन है इस पर प्राइस ने सपोर्ट लिया, पर प्राइस ने सपोर्ट लिया दूसरी बार, और इस पर प्राइस ने तीसरी बार सपोर्ट लिया, यानी एक अच्छे राइज दिए हैं। इस पॉइंट पर सपोर्ट लिया था अच्छा खासा राइज दिया था, इस पॉइंट पर सपोर्ट लिया था अच्छा खासा राइज दिया था, इस पॉइंट पर सपोर्ट लिया अच्छा खासा राइज दे सकता है। तो अगर हम कहते हैं कि अगर हम तीन ट्रिलियन तक नहीं जाते हैं तो फिर भी यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो एक लेवल को हम लगाना चाहेंगे जो कि लगभग होगा, यहाँ पर बात करेंगे तो two point eight four eight trillion का, यानी कि अगर मार्केट देखेंगे तो one point nine eight eight trillion के आसपास खड़ी है और यहाँ पर हम two point four eight trillion तक जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब ये जो लाइंस लगी हैं, जो मैंने रेड कलर की वर्टिकल लाइंस लगाई हैं, इसका क्या मतलब है? तो ये दोस्तों मैंने यहाँ पर ये लगाई है कि अप्रैल महीने के बाद मार्केट ने किस तरह के सिनेरियो यहाँ पर हमें हमको दिखाए हैं अभी तक। अगर हम बात करेंगे 2016 की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार अप्रैल 2016, तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो मार्केट को अच्छा खासा राइज मिला था, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तीन अप्रैल 2017 की, तो मार्केट को अच्छा खासा राइज मिला था। बात करेंगे दो, दो, दो अप्रैल अट्ठारह की, तो यहाँ पर हम देखेंगे इस गिरती मार्केट में, यानी ये एक bitcoin ने एक टॉप को यहाँ पर क्रिएट किया था। अगर हम देखेंगे तो ये एक टॉप था जो कि लगभग बीस हज़ार यूएस डॉलर का था, वहाँ से मार्केट गिरी थी और इसको अप्रैल मंथ से एक अच्छा खासा राइज मिला था। अगर इस राइज की बात करोगे तो देखने में चार्ट पर काफ़ी छोटा लग रहा है, लेकिन अगर इसको कैलकुलेट करके देखोगे इस तरह से तो ये लगभग हंड्रेड परसेंट का राइज था। यहाँ पर आप देख सकते हो नाइन्टी एट परसेंट, तो लगभग हंड्रेड परसेंट का राइज था, ठीक है। उसके बाद मार्केट नीचे गिरी थी। उसके बाद अप्रैल 2019 की बात करेंगे तो देख सकते हो कि अच्छा खासा राइज लगा था जो कि जून के महीने तक हमको ले गया था। उसके बाद अगर हम बात करेंगे 2020 की, तो आप सबको मालूम है कि 2020 के बाद 30 अप्रैल 30 मार्च 2020 का यहाँ पर ये लाइन लगी हुई है। उसके बाद मार्केट में आपको राइज देखने को मिला था। अब यहाँ पर बात करते हैं 2021 की, तो 2021 में हम देखेंगे तो ध्यान से देखेंगे मार्केट इस तरह से ऊपर नीचे जिगजैग कर रही थी, लेकिन अप्रैल मंथ में इसने एक अच्छा खासा यहाँ पर राइज हमको दिखाया था। अगर हम यहाँ से इसको मेजर करते हैं तो इस पॉइंट से अगर हम मेजर करते हैं तो लगभग मार्केट ने यहाँ पर हमको करीब बत्तीस तीस बत्तीस पैंतीस परसेंट तक का मार्केट कैपिटलाइजेशन में मूव था। देखो ये मूवमेंट जो है एक मार्केट कैपिटलाइजेशन में, ये जब मूवमेंट बाकी जो ऑल्ट कॉइन्स में होगा वो इससे ज़्यादा होगा, ठीक है। जब ऑल्ट कॉइन्स का रेट बढ़ता है तभी मार्केट कैपिटलाइजेशन ऊपर जाती है। अगर यहाँ तक देखेंगे तो यहाँ तक हम गए थे, उसके बाद ही नीचे गिरे। तो कहने का मतलब यह है कि मई के महीने से थोड़ा सा मार्केट नीचे आने लगती है, अप्रैल से मार्केट थोड़ा सा ऊपर चलने लगती है, यानी डेढ़ से दो महीने का जो वक्त है वो मार्केट को ऊपर ले आता है। अब यहाँ पर उम्मीद करूँगा कि आपको ये समझ में आया होगा। अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि इस तरीके से मैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न को अगर लेता हूँ और इस तरह से इसको क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम देखेंगे तो इस पॉइंट तक जाकर एक शोल्डर को बना सकते हैं। इस शोल्डर को बनने में ही हमें प्रॉफिट मिलेगा, आई बात समझ में, क्योंकि इस टॉप तक जाना चाहिए मेरे हिसाब से 2.48 ट्रिलियन तक, और वहाँ पर एक शोल्डर को बनाकर मार्केट कैपिटलाइजेशन नीचे आ सकती है। तो फिलहाल ये डेढ़ से दो महीने का वक्त जो है ये सुपर बुलिश हो सकता है।
bitcoin के प्राइस के लिए। और bitcoin जब राइज़ करेगा तो ऑल्ट कॉइन्स के प्राइस में फाइव एक्स टेन एक्स तक के मूवमेंट होंगे, क्योंकि आप देखते हो कि bitcoin जब गिरता है तो ऑल्ट कॉइन्स उससे ज़्यादा गिरते हैं, bitcoin जब बढ़ता है तो ऑल्ट कॉइन्स उससे कहीं ज़्यादा बढ़ते हैं। तो ये होगी यहाँ पर बिल्कुल सिंपल सी अपडेट। और दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगा कि अब यहाँ पर सवाल आता है कि एक अप्रैल के बाद से हमें क्या करना है। देखो, एक अप्रैल के बाद से हमें सिंपल सा करना ये है कि जैसे कि मैं उन लोगों से यहाँ पर कहना चाहूँगा कि जिनके लॉसेज हो रहे हैं, मतलब Cryptocurrency में अभी वो लॉस में हैं, जो भी उनका पोर्टफोलियो था, जैसे कि कल मुझको एक सब्सक्राइबर ने मुझको बताया कि दो लाख चालीस हज़ार के लगभग उनकी वैल्यू थी पोर्टफोलियो की, और वहाँ पर वो घटकर एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास हो गई है। तो इतने बड़े लॉस में, यानी कि ऑलमोस्ट अगर बात करेंगे तो सिक्सटी परसेंट पोर्टफोलियो उनका डाउन है। तो सिक्सटी परसेंट पोर्टफोलियो में हम लॉस अगर करते हैं थर्टी परसेंट टैक्स बचाने के लिए, तो हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं होगा। हमें इसको होल्ड करना है, होल्ड करना है साल भर के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए। तीन साल में यही Cryptocurrency आपको ज़बरदस्त तरीके से रिटर्न देगी, और वहाँ पर भी अगर हम तीस परसेंट टैक्स जमा करते हैं तो उसके बाद हमें प्रॉफिट कितना बचता है, सत्तर परसेंट। अब मान लो यहाँ पर सपोज that जैसे कि उस बंदे की ढाई लाख की कैपिटल थी, अभी वो एक लाख सत्तर हज़ार कैपिटल पर है, यानी सिक्सटी परसेंट उसका पोर्टफोलियो डाउन है। अब यहाँ पर अगर बात आती है कि अगर उसको प्रॉफिट दो, दो साल तीन साल जो भी टाइम लगे, ठीक है, नेक्स्ट बुल रन तक उसको अगर प्रॉफिट हो जाता है, यहाँ पर आप मान लो अगर उस कैपिटल ढाई लाख से हो जाती है पाँच लाख या सात लाख, तो उसके बाद जो उसकी कैपिटल बनेगी, मतलब जो उसका प्रॉफिट बनेगा वो बनेगा लगभग चार से पाँच लाख। तो चार से पाँच लाख पर थर्टी परसेंट आप टैक्स दे दोगे तो सत्तर परसेंट जो आपको बचेगा वो आपकी कैपिटल को भी पूरा, जितनी आपने कैपिटल लगाई थी वो आपकी निकलेगी, और साथ साथ प्रॉफिट भी आपको निकलेगा। काफ़ी लोग यहाँ पर ये थोड़ा सा शंकित हैं कि मतलब हम आईटीआर किस तरह से फाइल करेंगे, क्योंकि कभी तो उन्होंने आईटीआर फाइल किया नहीं है। तो नेक्स्ट वीडियो मैं कल के दिन दूंगा, जहां पर आपके कुछ सवालों को मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। मैंने सारे सवाल लिखे हुए हैं और मैं अपने सीए वगैरह से डिस्कस कर रहा हूं, और जो मुझे मालूम है वो मैं बता सकता हूं, जो सीए को मालूम होगा वो सीए साहब बता सकते हैं। तो उसके बाद वहाँ पर एक अपडेट करने की कोशिश की जाएगी, उस अपडेट को भी ध्यान से। तो कहने का मतलब यह है कि एक अप्रैल के बाद हमें क्या करना है, हम अगर लॉस में हैं तो हमें अपनी Cryptocurrency को होल्ड करके रखना है, ठीक है। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको चोरी डकैती कुछ नहीं कर रहे हो, आप एक सिंपल से ट्रेडर हो, इन्वेस्टर हो, और इन्वेस्टर जब आप वहाँ पर प्रॉफिट करोगे तो आप उसका टैक्स भी दोगे, ठीक है। यहाँ पर तीस परसेंट बचाने के चक्कर में अगर हम यहाँ पर लॉस करते हैं अपना, तो हमसे बड़ा बेवकूफ़ आदमी पूरा दुनिया में कोई नहीं होगा, पूरे वर्ल्ड में कोई नहीं होगा। तो उम्मीद करूँगा आपको मेरी बात समझ में आई होगी। सिंपल सजेशन है, और जो करना, यहाँ पर काफ़ी लोग आपको इलीगल रास्ते बता सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जो भी करना वो लीगली तौर पर करने की कोशिश करना। हम टैक्स भी देंगे और उम्मीद भी करेंगे कि एक परसेंट टी डी एस हटेगा, जल्द गवर्नमेंट हटाएगी। और ये मुझे लगता है नाइन्टी परसेंट, मुझे लगता है नाइन्टी नाइन परसेंट मुझे लगता है कि टी डी एस हटेगा, ठीक है। गवर्नमेंट इसको खुद वापस लेगी और तीस परसेंट टैक्स में भी कुछ कमी आएगी। हालांकि यहाँ पर अट्ठाईस परसेंट जी एस टी की बात की जा रही है, तो वो किस तरीके से एप्लीकेबल होगा, जब भी होगा तो उसकी अपडेट आपको पहुँचाई जाएगी। फिलहाल यहाँ पर डरने का नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी नई चीज़ होती है उसको दबाने की कोशिश की जाती है, पूरी दुनिया मिलकर उसको दबाने की कोशिश करती है। रशिया की बात करो तो मैंने काफ़ी पहले आपको बताया था, जब वॉर वहाँ पर स्टार्ट हुई थी, रशिया की फाइनेंशियल कंडीशन डाउन हो रही थी, वहाँ पर मैंने बताया था कि रशिया Cryptocurrency का सहारा ले सकता है। और आप देखो आज की और कल की न्यूज़ में आपको देखने को मिल जाएगा कि रशिया Cryptocurrency के सहारे पे आगे बढ़ने की कोशिश करेगा। अब तो ये सारी चीज़ें हैं। Cryptocurrency बहुत स्ट्रॉन्ग है, जो भी नया इनोवेशन होता है दुनिया में उसको पहले क्रिटिसाइज़ किया जाता है, लेकिन बाद में वो सब चीज़ें समझ में आती हैं लोगों को, तो फिर दुनिया हाथों हाथ लेती है। तो चलते चलते फिर बोलूँगा, क्रिप्टो मार्केट छोड़ने से पहले उस वक्त को याद करना, हो सकता है उसमें आप भी शामिल हो। कोविड नाइन्टीन में आपके घर Cryptocurrency की बदौलत ही चला हो चला। तो अगर उस वक्त में आपने उस तरीके के फ़ायदे उठाए हैं Cryptocurrency से, तो इस बुरे वक्त में Cryptocurrency को छोड़ने वाला नहीं है। हम इसको मजबूती से पकड़ेंगे और उम्मीद करेंगे कि सब कुछ अच्छे से होगा और इसी इंडिया के अंदर हम अच्छे से यहाँ पर एक फेयर टैक्स के साथ गवर्नमेंट हमारे टैक्स को फेयर करेगी, टी डी एस हटाएगी, सहूलियतें हमें देगी, समझेगी, और उसके बाद हम यहाँ पर अच्छे से ट्रेडिंग करेंगे। उसके बाद हमें समझ में आएगा कि हाँ, हमने उस वक्त बुरा दौर अगर यहाँ पर झेल लिया तो आज हमें सहूलियतें भी बहुत हैं। तो चलो दोस्तों, इसी उम्मीद के साथ कि वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुआ होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करना, ताकि नेक्स्ट टाइम हमारे द्वारा दी जा रही जो भी अपडेट्स है वो लगातार आपको मिलती रहे। इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करता हूँ, नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ। जय हिंद, जय भारत।